प्राप्त जानकाली के अनुसार नाबाली अपने माता पिता के साथ बरगूंडा थाना पहुची वही पदस्त प्रयंग का अलावा ने डरी सेमी हुई बाली का से बात की और मामले की तह तक पहुची और आरोपियों को अपने टीम के साथ पकड़ लिया बढ़गोंडा थाना शेत्र की पोश कॉलोनी में रहने वाले युवक ने नाबाली के साथ वही के गोलू नामक व्यक्ति ने दुशकर्म की घटना को अनजाम दिया एवं इस घटना में दो अन्य का भी साथ होना बताया जा रहा है वही थाना प्रभारी ने पूरे मामले की जाच करते बताया कि दो महापूर्व एक अज्यात इस्थान पर नाबालिक को ले जा कर उसके साथ दुशकर्म की घटना को अनजाम दिया गया आज दिनां को नाबालिक अपने परीजनों के साथ थाने पहुची और अपने साथ हुई आप बिती को सुनाई और जानकारी दी इस पर वरिष्ट अधिकारियों के निर्देशन में बर्गोंडा थाना प्रभारी ने गोलू वा उसके अन्य साथियों पर मुकदमा दर्ज करते हुए एफायार दर्ज की पुलिस ने गोलू पर 374 वा पॉसको एक्ट वा उसके अन्य साथि जो दुशकर्म की घटना को अन्जाम तक पहुचाने में सहयोगी रहे उन पर भी अन्य धाराओं में मुकदमा दर्ज किया गया है इसके साथ गटना गटी दूई थी उजवारा में उसने रिपोर्ट के थी उस पर से हमने अपरा तंजीवत किया थी उसे च्टर का सरे कपको आम मामला है यह मामला है एक आटका है प्राखी के तीन निन पहले का है लेकिन वो सभी बेर समाज के लोगे एक तेरे के सम्हों के रहते हैं कि दर के मार रहे है या कोई करण होगा जो निताक उसने रिपोर्ट में की थी तीन तारीक वाई एनना ततका ल सके एफेर्लमा एच खिला और गर अलुप्यों को पकड़ा और इसको फंके आप इसे किया ख़़ा थी है किया हो था मच्चिक समें डासा वा फुदी प्रकार शिशोदिया की रिपोर्ट